नमस्कार दोस्तों, Get Your Solution में एक बार फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम discuss करेंगे Canfin Homes Limited की तरफ से जो latest recruitment जारी किया गया है, उसके बारे में हम detail में जारेंगे, तो चलिए, शुरू करते हैं। Friends, आपको बताना चाहूँगा Canfin Homes Limited का जो main business है, वो है different type के loans provide करना, customer को साथ में deposit accept करना है। Friends, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, यह Canfin Homes Limited की official website है, इसका link आपको इस वीडियो के description box में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप इस link को open करें, और जो step में आपको बताने वाला हूँ, उसको एक एक करके follow करें। So friends, इस website के open होने के बाद आपको यहाँ पर carrier का tab मिल जाएगा, इसमें आपको click करना है, click करने के बाद आपके सामने एक नया page open होगा, और यहाँ से आप देख सकते हैं current openings, यहाँ अभी हाली में एक ही openings है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, recruitment of junior officers on contact, click here to apply online, यहाँ पर click कर के आप इसके लिए apply कर सकते हैं, so friends, apply करने से पहले हम इस vacancy के बारे में detail में जानेगे, तो उसके लिए यहाँ पर आपको PDF का एक image देखती होगी, इसमें आपको click करना है, click करने के बाद friends, आपके सामने एक इस तरह का PDF open होगा, जिसमें canfin homes limited की तरफ से जो recruitment जारी किया गय है, उसकी detail आपको यहाँ से मिल जा गया, so friends, यहाँ पर आप देख पा रहे है, junior officers on contract basis, अगर आप इसके लिए apply करना चाहते हैं, तो 2 December 2020 के पहले पहले आपको इसके लिए apply कर रहा होगा, कैसे आपको apply करना है, क्या इसकी eligibility criteria है, और fees कितनी है, इस vacancy के लिए apply करने के लिए, selection की process क्या है, इन सभी के बारे में हम detail में जानते हैं, so friends, सबसे पहले बात करते हैं, location की, तो यहाँ पर आप देख सकते है, total 50 vacancies है, junior officers के लिए, और location है, जिसमें आंदरपरदेश, तिलंगाना, करनाटका, तमिलाडू, केरला, महरास्टरा, NCR, राजिस्थान, हरियाना, MP, यूपी, यूत्तराखंड, औरिशा, बेस्ट बेंग ओल, 36 कर, different location में, यहाँ पर वेगेंसी है, जिस भी location में आप रहते हैं, उसके हिसाब से, यहाँ से आप उस detail को अपने form में fill कर सकते हैं, so friends, अब बात करते हैं, eligibility criteria के बारे में, education qualification के अगर बात करें, friends, तो आपका graduation होन चाहिए, data entry और computer application में, और आपकी age 21 से 30 साल के बीच में होना चाहिए, जो other requirement है, friends, वो यह है, speak, read and write local language apart with English, local language के साथ साथ आपको English भी आनी चाहिए, job profile के अगर बात करें, तो attending to the customer, documentation, scanning, data entry operations, marketing of house loans, making phone calls, यहाँ से आप job profile के बारे में भी पढ़ सकते हैं, अब बात करते हैं, period of contact and termination की, तो आपका जो contact होगा, friends, यह one year कर रहेगा, इससे future में extend भी किया जा सकता है, यह company की discretion पर निर्भर करता है, इसका जो tenure है, contract का, वो आपके working performance से अगर company satisfy होती है, आपका जो way of working है, उससे अगर company को आप impress करते हैं, तो हो सकता है, आपका जो period है, उसको extend कर दिया जाए, अगर आपको यहाँ से terminate किया जाता है, तो आपको एक मेहने पहले notice दिया जाएगा, और वो जो notice period आप serve करेंगे उस दोराना, आपका जो compensation amount रहेगा, वो आपको मिलेगा, compensation के अगर बात करें, friends, तो first year आपका 16,000 पर month आपको मिलेंगे, दिन उसके बाद अगर आपका period extend किया जाता है, तो 18,000 पर month आपको मिलेंगे, और third year आपका 21,000 पर month का जो payout रहेगा, वो बनेगा, और आप PF के भी eligible रहेंगे, जिसमें 1800 आपके salary से deduct होगा, और 1800 employer इसमें contribute करेगा, mobile recharge का आपका 600 पर month मिलेगा, और convinced expenses जो रहेगा, 500 पर month आपको मिलेगा, special allowance की बात करें तो 1000 पर month मिलेंगे, casual leap आपको 12 मिलेगी, साल की, then बात करते हैं, friends, selection की process के बारे में, selection की process की अगर बात करें, friends, तो सबसे पहले आपको online apply करना होगा, online apply करने के बाद आपका short listing में नाम आएगा, short listing में कैसे आपका नाम आप check कर सकते हैं, उसके लिए आपको इसकी जो website है, official उसमें आप regular basis पे visit करना होगा, वहां से अगर आपका short listing में नाम आता है, तो आप return test और interview के लिए eligible होंगे, so friends, return test और interview कोई जो भी venue, time and date होगी, वो आपको आपके register mail ID पे send कर दी जाएगी, उसके हिसाब से आप इस instruction को follow करके return test इसका दे सकते हैं, final selection के अगर बात करें friends, तो interview में जो आपका total marks आप secure करेंगे, तो basis of rank list के अधर पर आपका selection होगा, so friends, सभी important information is vacancy से related, अगर आपको लगता ह इस video में कुछ information missing है, तो आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं, so friends, अब बात करते हैं आपको कैसे apply कर रहा है इस vacancy के लिए, so friends, उसके लिए आपको फिर से इसके जो official website है उस प्याना होगा, और click here to apply online, इसमें आपको click करना होगा, click करने के बाद आपके सामने एक नया page open होगा, और यहां से इस form को आपको बढ़ना होगा है, यहां से आप देख सकते हैं, बहुत सारे tab बने हुए हैं, और जिस state के हैं, आप state का नाम यहां पे देदीजिए, city का नाम देजिए, अपना full name, data birth, और यहां से सारी detail फिल कर दीजिए, और जिस भी language में आपकी fluency है, उसके ब कीजिए, साथ में अपने दोस्तों क्षाश शेर करना ना भूले, इस वीडियो को अभी तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद,